मुख्य संसदीय सचिव संजय अवस्थी ने कहा कि प्रदेश सरकार औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के माध्यम से युवाओं को बाजार की मांग के अनुरूप विश्व स्तरीय पाठ्यक्रम व प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए योजनाबद्ध प्रयास कर रही है। संजय अवस्थी आज सोलन जिला के अर्की विधानसभा क्षेत्र के अंबुजा सीमेंट फाउंडेशन दाड़लाघाट स्थित औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान महिला खेलकूद प्रतियोगिता के शुभारंभ समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने इस चौदहवीं जिला स्तरीय औद्योगिक प्रशिक्षण महिला खेलकूद प्रतियोगिता का दीप प्रज्वलित कर विधिवत शुभारंभ किया। संजय अवस्थी ने कहा कि सोलन जिला के चिन्हित औद्योगिक संस्थानों में कौशल विकास निगम के माध्यम से ड्रोन सर्विस टेक्नीशियन पाठ्यक्रम चरणबद्ध तरीके से आरंभ किए जाएगा। उन्होंने कहा कि जिला के चिन्हित औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में electric vehicles mechanic, maintenance mechanic, solar technician, drone technician, mechatronics तथा इंटरनेट ऑफ थिंग्स टेक्नीशियन के पाठ्यक्रम भी आरंभ किए जाएंगे। इन पाठ्यक्रमों से युवाओं को बेहतर रोजगार व स्वरोजगार के अवसर प्रदान होंगे। मुख्य संसदीय सचिव ने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा युवाओं और महिलाओं को संबल प्रदान करने के लिए विभिन्न योजनाएं क्रियान्वित की जा रही हैं। उन्होंने युवाओं व महिलाओं से प्रदेश सरकार द्वारा कौशल विकास के लिए क्रियान्वित की जा रही विभिन्न योजनाओं का लाभ उठाने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि कौशल विकास वर्तमान समय की मांग है तथा प्रदेश सरकार द्वारा कौशल विकास पर विशेष बल दिया जा रहा है। उन्होंने अंबुजा प्रबंधन से स्थानीय बेरोजगार शिक्षक युवाओं को प्राथमिकता के आधार पर रोजगार प्रदान करने का आग्रह भी किया। संजय अवस्थी ने कहा कि स्वस्थ रहने के लिए मनुष्य का सक्रिय रहना आवश्यक है। खेलकूद के माध्यम से शारीरिक विकास ही नहीं बल्कि मानसिक विकास भी होता है, इसलिए सभी को खेलों को अपने जीवन का अनिवार्य हिस्सा बनाना आवश्यक है। उन्होंने कहा कि बच्चों के विकास में शैक्षणिक गतिविधियों के साथ साथ खेलकूद गतिविधियों का भी महत्वपूर्ण योगदान रहता है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार राष्ट्रीय व राज्य स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण को तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत करने का प्रयास करेगी।